स्वागत है दोस्तों आप लोगों को अपने YouTube channel Raman education पे आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल पे प्रथम बार आए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए आज का जो टॉपिक है, आप जानते हैं कि अभी तक हमने पूरा टोटल जो structure है structure थ्री तक पढ़ा दिया है। आज का जो structure होने वाला है structure four four structure number four जो होगा आज पढ़ाई होगी। जैसा कि आप जानते हैं कि आप structure थ्री तक पढ़ चुके हैं तो आपको इस सेशन में आपको इस प्लेलिस्ट में जो है आपको translation सिखाना पढ़ाया जाता है। तो सबसे पहले आप translation, दो तीन translation आप जो बोर्ड पे देख रहे हैं थोड़ा वो आप बना के देखिए, मन में उसको बन, अनुवाद करके देखिए। जैसे राजू सिगरेट पीता तो था, या लक्ष्मी पढ़ती तो थी, या मुझे मैं तुझे पढ़ाता तो था, आप मुझे पीटते तो थे। ऐसा translation जब आप बनाइएगा तो आपसे ये translation डिफ़िकल्ट लगेगा, लेकिन जब आप इस structure को पढ़िएगा तो आपको ये translation पूरा इजी लगने लगेगा। आप इसको चुटकी में सॉल्व, तुरंत सॉल्व कर दीजिएगा। जैसा कि आज का जो structure है, structure नंबर फोर है, इसमें आपको इसमें पढ़ाया जाता है कि learn how to translate into English, into English, English में किसी भी सेंटेंस को English में ट्रांसलेट कैसे किया जाता है वही आपको पढ़ाया जाता है। तो चलिए आपको आज का जो structure है, structure नंबर फोर में आपको क्या पढ़ना है, structure नंबर फोर आपको आज पढ़ना है। तो structure नंबर फोर में क्या, तो राजू सिगरेट पीता तो था, दुनिया का कोई भी ऐसा सेंटेंस हो जिसके अंत में तो था, तो था, दुनिया का कोई भी ऐसा वाक्य हो जिसके अंत में तो था, तो थी या तो थे, तब उसका जो ट्रांसलेट होगा इस structure, इस structure पे होगा, इस रूल पे होगा। और वो आप सेंटेंस कैसे पहचानिएगा, सबसे पहले उसको आप देखिए। देखिए सेंटेंस को पहचानने के लिए आपको ऐसे ऐसा वाक्य, दुनिया का कोई भी वाक्य आप जब देखिएगा तो उसको ट्रांसलेट करने से पहले वाक्य को देखा जाता है, तो वाक्य को देखिएगा उसके बाद, जैसे कि ऐसे वाक्य जिसमें क्रिया के अंत में, देखिए ऐसे वाक्य जिसमें क्रिया के अंत में, देखिए ये पीना क्रिया है, ये पढ़ना क्रिया है, ये पढ़ाना क्रिया है, ये पीटना क्रिया है, तो क्रिया के अंत में, क्रिया के अंत में या तो तो था लगा रहे, क्रिया के अंत में आप देखिएगा या तो तो था लगा रहे, नहीं तो तो थी लगा रहे, या तो तो थे लगा रहे, इन्हीं तीनों में से कोई एक लगा रहे, वो भी क्रिया के अंत में। तो वैसे वाक्य से पता चलता है कि पूर्व के क्रिया को जोरदार बनाया गया है, मतलब कि पूर्व के क्रिया को, मतलब सिगरेट पीने, यहाँ पे पूर्व का जो क्रिया है उसको जो है यहाँ पे पूर्व जो क्रिया है सिगरेट, उसको जो है जोरदार बनाया गया है। इसका अनुवाद इस नियम से करें। यहाँ पे रूल जो है, रूल दिया गया है subject plus did plus V one plus object. देखिए इसका जो रूल है, इसी रूल से ये जो अनुवाद होगा, इसका ट्रांसलेट होगा, इसी रूल से होगा। रूल देखिए, रूल यहाँ पे subject plus did plus V one plus object. आप आप ये सोचते होंगे कि सब्जेक्ट did का use कहाँ कहाँ पे करना है, किस सब्जेक्ट के साथ did use करना है। तो देखिए did ka prayog आप सभी सब्जेक्ट के साथ करें। Did ka prayog आप सभी सब्जेक्ट, कोई भी सब्जेक्ट हो तो किसी भी सब्जेक्ट के साथ did ka prayog करें। इससे पिछले टाइप structure नंबर थ्री में हम बताए थे कि डू और डज का प्रयोग कहाँ पे करें, तो यहाँ पे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप कहीं पे did का use आप किसी सब्जेक्ट के साथ कर सकते हैं। और आप एक नोट ध्यान में रखिए, structure नंबर थ्री जो इससे पिछले वीडियो में पढ़ाए थे और structure नंबर चार का कभी निगेटिव और इंट्रोगेटिव बनाने का आप कोशिश नहीं करिएगा, सेंटेंस बिगड़ जाएगा, क्योंकि जोरदार वाक्य अपने मूल रूप में ही रहते हैं, उसको रूप, उसके रूप को आप नहीं बदल सकते, ना ही निगेटिव और ना इंट्रोगेटिव। अगर आप निगेटिव या इंट्रोगेटिव बनाते हैं तो सेंटेंस सुनने में थोड़ा एरर लगेगा, अच्छा नहीं लगेगा। जैसे कि अब चलिए सबसे पहले इस structure को आप ध्यान में रखिएगा, उसके बाद आप जो है इसको ट्रांसलेट करिएगा। तो ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले आप देखिए, सबसे पहले सब्जेक्ट रूल पे, रूल को देखते हुए आप ट्रांसलेट करिए। सब्जेक्ट रखिए, तो सब्जेक्ट यहाँ पे राजू है। देखिए राजू सिगरेट पीता तो था, राजू सिगरेट, सबसे पहले आप सब्जेक्ट दीजिए, तो सब्जेक्ट यहाँ पे राजू है, तो राजू को लिखिए। देखिए राजू, राजू सिगरेट पीता, राजू, उसके बाद did का use कीजिए, राजू did. अब देखिए पीना का यहाँ पे ड्रिंक नहीं होगा, क्योंकि सिगरेट को पिया नहीं जाता है, स्मोक किया जाता है, स्मोक, सिगरेट स्मोक किया जाता है, पिया नहीं जा, जाता है, इसलिए यहाँ पे पीना का स्मोक, स्मोक दीजिए। उसके बाद cigarette, cigarette object V one smoke, पीना का स्मोक वी वन दे दिए स्मोक। उसके बाद जस्ट ऑब्जेक्ट दीजिए, और ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पे सिगरेट है, तो ऑब्जेक्ट लिखिए, सिगरेट लिखिए, सिगरेट। देखिए सिगरेट, ये आपका translation ये बन चुका है। देखिए आप नेक्स्ट में लक्ष्मी पढ़ती तो थी, सबसे पहले आप सब्जेक्ट दीजिए, तो सब्जेक्ट क्या है, लक्ष्मी है, तो लक्ष्मी को लिखिए, लक्ष्मी। उसके जस्ट बाद देखिए, उसके जस्ट बाद, उसके जस्ट बाद देखिए आप did, did का Lakshmi did, Lakshmi did, Lakshmi did. उसके बाद वी वन, पढ़ना, पढ़ना का वी वन दीजिए तो रीड होता है, तो रीड दीजिए। लक्ष्मी पढ़ती तो है, लक्ष्मी did read, अब देखिए यहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं है तो यहाँ पे ये translation बन के तैयार है। जैसे लक्ष्मी अंग्रेजी पढ़ती तो है, यहाँ पे अगर ऐसा रहता तब यहाँ पे रीड के बाद English देते जो ऑब्जेक्ट हो जाता। जैसे कि यहाँ नेक्स्ट translation, मैं तुम्हें पढ़ाता तो हूँ, मैं तुझे, मैं तुझे पढ़ाता तो हूँ। तो सबसे पहले सब्जेक्ट आई दीजिए, और किसी भी सब्जेक्ट के साथ आप जानते हैं कि did का use सभी सब्जेक्ट के साथ होता है, तो आई के साथ did दीजिए, I did. अब देखिए पढ़ाना का टीच होता है तो जस्ट वी वन दीजिए, टीच, टीच दीजिए, टीच। और उसके बाद देखिए यहाँ पर ऑब्जेक्ट भी है तुझे, तो यू, यू दीजिए, तुझे का यू। ये translation आपका बनकर ते-, बन के तैयार है। देखिए नेक्स्ट जो है, आप मुझे पीटते तो थे, आप मुझे पीटते तो थे, सब्जेक्ट दीजिए, सब्जेक्ट जो है यहाँ पे क्या सब्जेक्ट यू है, तो आप सबसे पहले यू दीजिए, सबसे पहले यू दीजिए और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आप did दीजिए। Did आप किसी भी सब्जेक्ट के साथ use करते हैं, यू did, you did. अब देखिए अब जो है वी वन दीजिए, वी वन, इसमें वर्ब क्या है तो वर्ब पीटना है, तो पीटना का बीट होता है, बीट दीजिए, बीट, देखिए बीट दीजिए और बीट के जस्ट बाद यहाँ पे है, बीट के जस्ट बाद ऑब्जेक्ट यदि है तो ऑब्जेक्ट रखिए, यू did बीट। अब किसे, तो मुझे, तो मुझे का मी, मी दीजिए, तो आपका translation जो है बन के तैयार है। देखिए इसके, इसके साथ पहले से जो structure चल रहा था उसमें आपको टोटल जो है structure था उसमें आपको बनाने के लिए एक्सरसाइज बाद में दिया जाता था, ल-, लेकिन अब जो structure जो चालू होगा उसके वीडियो के लास्ट में आपको एक पेज का, एक बोर्ड का कुछ translation मिलेगा, आपको उसको अनुवाद कर लेना अपने नोटबुक में, और जो प्रॉब्लम हो आप कमेंट के माध्यम से आप हमसे पूछ सकते हैं। तो इतना आज के लिए इतना काफ़ी है। That's all for today, enjoy your day. मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में।
ये translation आप बना लीजिए एक्सरसाइज के रूप में।